Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे Mumbai street style vada pav. Vada pav बनाने के लिए सबसे पहले हम फॉलो करेंगे स्टेप वन, बेसन बैटर। इसके लिए मैंने लिया सबसे पहले बड़ा बॉल। इसमें हम छान लेंगे अपना बेसन का आटा। आटे को छानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है फ्रेंड्स, ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। बेसन में हम ऐड कर रहे हैं सॉल्ट अपने स्वाद अनुसार। हम ऐड करेंगे half teaspoon of red chilli powder, a pinch of turmeric and baking soda. Vadas एकदम authentic Mumbai स्टाइल बनने के लिए हम इसमें ऐड कर रहे हैं कॉर्नफ्लोर और थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करते जाएंगे। बेसन के बैटर को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे फ्रेंड्स, ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी रहनी चाहिए। बेसन के बैटर को हम 10 मिनट्स के लिए ढककर रख देंगे और स्टार्ट करेंगे स्टेप टू, पोटैटो मसाला। पोटैटो मसाला बनाने के लिए हम लेंगे फोर बॉयल पोटैटोस, उसका स्किन रिमूव करेंगे और पोटैटोस को मैश करेंगे। और एक जार में हम लेंगे कोरिएंडर लीफ, इसमें डालेंगे हम टू ग्रीन चिलीज, गार्लिक और वाटर डालकर हम इसका स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। अब हम रखेंगे स्टोव पे पैन और डाल देंगे ऑयल और उसमें डालेंगे थोड़े से मस्टर्ड सीड्स, ज़ीरा और डाल देंगे अपना ग्रीन पेस्ट और इसको फोर मिनट्स के लिए पका लेंगे। ये ग्रीन पेस्ट को फोर मिनट्स पकाना कंपलसरी है फ्रेंड्स, ताकि इसकी कच्ची महक चली जाए। और कलर के लिए हम ऐड करें टर्मरिक और हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा सॉल्ट अपने स्वाद अनुसार। हमारे सभी मसाले अच्छी तरह से पकने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे मैश पोटैटोज। मैश पोटैटोज को हम मसाले में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे फ्रेंड्स, ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। ऊपर हम थोड़े से कोरिएंडर लीव्स ऐड कर लेंगे फ्रेंड्स। चलिए अब चलते हैं हम अपने स्टेप थ्री की तरफ। Red chutney. Red chutney street vada pav की जान है फ्रेंड्स, ये तो ज़रूर बनाना चाहिए। रेड चटनी बनाने के लिए हमने लिया fry garlics and the fry peanuts. हम इसमें ऐड करेंगे रेड चिली पाउडर। आप चाहे तो कश्मीरी रेड चिली पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हो और ऐड करेंगे थोड़ा सा सॉल्ट। इसको कर देंगे ग्राइंड। हमारी रेड चटनी रेडी है फ्रेंड्स, हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे एक कटोरी में। अब हम चलते हैं अपने स्टेप फोर की तरफ। ये है ग्रीन चटनी। ग्रीन चटनी बनाने के लिए हम लेंगे handful of coriander leaves, green chillies and garlic. इसमें थोड़ा सा वाटर डालकर इसको ग्राइंड कर लेंगे फ्रेंड्स। हमारी ग्रीन चटनी रेडी है, हम इसको ट्रांसफर कर लेंगे एक कटोरी में। ग्रीन चटनी ज़्यादा ना थिक होनी चाहिए ना ज़्यादा लूज, इसकी परफेक्ट कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए फ्रेंड्स। हमारे Vada Pav के सभी चटनीज रेडी है फ्रेंड्स। हम देंगे अब पोटैटोज़ को वड़ा का शेप और इसको कर देंगे हम बेसन में डिप और इसको कर देंगे फ्राई। अब हम स्टोव पे रखेंगे पैन और उसमें डाल देंगे ऑयल। ऑयल गर्म होने के बाद हम इसको बेसन में डिप कर हम इसको फ्राई कर लेंगे फ्रेंड्स। सेम प्रोसीजर फॉलो करते हुए हम अपने सभी वड़ास को फ्राई कर लेंगे, डीप फ्राई कर लेंगे और हम इसको निकाल देंगे एक प्लेट में।
अब है step five, assembling a vada pav. इसके लिए हम पहले पाव को सेक लेंगे घी और फिर बटर में। पाव अच्छी तरह से सिकने के बाद हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे एक प्लेट में और हम अपने Vada Pav की असेंबलिंग शुरू करेंगे। सबसे पहले हम एक तरफ लगाएंगे ग्रीन चटनी और दूसरी तरफ लगाएंगे रेड चटनी। दोनों chutneys लगाने के बाद हम इसके बीच में रख देंगे क्रिस्पी वड़ा और इसके ऊपर रख देंगे मिर्ची। हमारा Vada Pav रेडी है friends. If you like my video please like share and subscribe to my channel.